Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, अभी बज रहे हैं शाम के छः और जो कारपोरेशन वाला पानी आता है वो आ चुका है और मैं इसको भर रही हूँ शाम में नहाने के लिए, क्योंकि मैं भी एक बार खाना बनाने के बाद नहाती हूँ और हस्बैंड भी एक बार फिर से जॉब से आने के बाद नहाते हैं। और आजकल टंकी का पानी तो इतना गर्म होता है कि बिल्कुल उसको यूज़ किया नहीं जाता, स्पेशली शाम को। सुबह तो फिर भी थोड़ा बहुत नॉर्मल आता है, बट शाम को बहुत गर्म आता है। उसके बाद देखिए मुझे ऑयल रिफ़िल करना था तो वो मैं भर लेती हूँ यहाँ पर ऑयल। इसके बाद फिर मैं बनाऊंगी डिनर। तो आज डिनर में मैं बनाने वाली हूँ पनीर। तो चलिए ये ऑयल का काम तो हो गया। उसके बाद ये पनीर थोड़ा आधा बचा हुआ था, आधा हस्बैंड ने पनीर चिली बनाए थे बीच में, तो उसके बाद ये आधा बचा हुआ था, तो मैं सोची आज कुछ सब्ज़ी का नहीं है तो इसी की सब्ज़ी बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैं छोटे छोटे काट लूँगी पनीर, मतलब मीडियम साइज़ में काट रही हूँ, बहुत ज़्यादा छोटे भी नहीं। तो देखिए इस तरीके से मैं काट लेती हूँ। तो मैं यहाँ पे बहुत सिंपल सी सब्ज़ी बनाने वाली हूँ, ज़्यादा मसालेदार या फिर बहुत हार्ड वाली नहीं बनाने वाली, जो आसानी से जल्दी बन जाए वो बनाऊंगी, क्योंकि समर का टाइम चल रहा है तो ज़्यादा मसाला भी खाने का मन नहीं करता। तो देखिए उसके बाद फिर मैं यहाँ पे ऑयल डाल लेती हूँ कढ़ाई में। उसके बाद ऑयल गर्म होने के बाद इसमें फ्राई कर लेंगे पनीर, थोड़ा हल्का हल्का, बहुत ज़्यादा डीप फ्राई नहीं करना है, थोड़ा थोड़ा सा करूँगी, क्योंकि ऐसे फ्राई करके सब्ज़ी बनाओ तो बहुत टेस्टी लगती है। तो देखिए पनीर मैं इस तरीके से यहाँ पे फ्राई कर लेती हूँ। तो अभी बज गया शाम के साढ़े छः, तो मैं कोशिश करूँगी कि हस्बैंड के आने के पहले तक मेरी कुकिंग कंप्लीट हो जाए, मतलब डिनर रेडी हो जाए, क्योंकि आज हस्बैंड लेट से आने वाले हैं, थोड़ा बोले हैं कि आठ बजे तक आ जाऊँगा। तो देखिए इस तरीके से पनीर मैं यहाँ पे एक प्लेट में निकाल लूँगी। उसके बाद उसके बाद और एक बार इसमें फ्राई करने के लिए जो बचा हुआ पनीर है वो भी मैं डाल दूँगी कढ़ाई में। और राइस भी मैं धो के रेडी कर ली हूँ, तो चलिए राइस भी चढ़ा लेते हैं ताकि ये भी बन जाएगा उसी टाइम में। उसके बाद जो बचा हुआ ऑयल था उसी में मैं थोड़ा सा तेज़ पत्ता ऐड करूँगी, साथ ही में मैं मिक्सी में पीसी थी प्याज का पेस्ट बनाई थी उसमें, तो वो भी मैं इसमें ऐड कर दूँगी। और उसके पहले मैं अदरक और लहसुन का पेस्ट बनाई थी तो वो भी फिर ऐड करूँगी, लेकिन अभी ऐड नहीं करूँगी, अच्छे से प्याज को पकने देते हैं उसके बाद फिर। तो देखिए प्याज यहाँ पे भून गया है बहुत अच्छे से, तो उसमें फिर मैं ऐड कर रही हूँ जो लहसुन का और अदरक का पेस्ट है वो। तो इस तरीके से पीस के बनाओ ना तो बहुत टेस्टी लगती है, रेडीमेड वाले में उतना अच्छा टेस्ट नहीं आता। तो देखिए ये भी बहुत अच्छे से हो गया है, मतलब ऑयल में पक गया है। और तब तक मैं पीस ली हूँ टमाटर, क्योंकि टमाटर भी पीस के डालेंगे तो बहुत अच्छे से ग्रेवी बन जाएगी। तो देखिए टमाटर भी रेडी हो गया है। उसके बाद फिर मैं इसमें ऐड कर देती हूँ टमाटर, और टमाटर डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करके इसको पकने के लिए रख देंगे, क्योंकि टमाटर जब अच्छे से पकेगा पूरे मसाले में तो फिर बहुत अच्छी ग्रेवी रेडी होगी। तो देखिए टमाटर भी पकते आ गया है। उसके बाद फिर इसमें ऐड करेंगे सारे मसाले। तो मसाले में ज़्यादा कुछ नहीं डाल रही हूँ, जो डेली सब्जी में डलती बस वही मसाला है। उसके बाद थोड़ा सा किचन किंग डालूंगी, तो वो डेली मैं सब्जी में डालती हूँ। तो उसके बाद फिर इसको अच्छे से मिक्स करेंगे, थोड़ी देर पकने के लिए रख देंगे।
उसके बाद जो मिक्सी के जार में मैं टमाटर पीसी थी उसी में पानी ऐड करके इसमें थोड़ा सा मिक्स कर दूंगी। उसी बीच में बहुत ज़्यादा आंधी तूफान जैसा चालू हो गया है, बहुत ज़्यादा हवा चल रही है और मैं लाइट बंद कर दी हूँ सामने का, क्योंकि वो बत्तर कीड़े जो बोलते हैं वो आ रहे हैं। और देखिए पीछे की तरफ भी बारिश चालू हो गई है और ग्रेवी भी रेडी हो गई है। अच्छी बात तो ये है कि इस बीच में लाइट नहीं गई, अदरवाइज़ कुकिंग बीच में रुक जाती और फिर वही है मोबाइल के लाइट से मुझे कुकिंग करनी पड़ती। तो देखिए यहाँ पे ग्रेवी रेडी हो गई है। तो जो पनीर मैं फ्राई की थी उसको मैं अच्छे से इसमें डाल देती हूँ और देखिए बहुत अच्छी दिख रही है सब्ज़ी, अब खाने में पता चलेगी कैसी बनी है। तो यहाँ पे फिर मैं इसको एक अलग उसमें निकाल लेती हूँ बर्तन में, क्योंकि बोलते हैं लोहे के बर्तन में खाना बना के तुरंत उसको शिफ्ट कर देना चाहिए, बहुत टाइम तक नहीं रखना चाहिए। तो इसको इस तरीके से मैं गैस के ऊपर ही रख दूँगी। उसके बाद फिर मैं यहाँ पे आटा गूंद के रख रही हूँ, बाद में बनाऊँगी रोटी, क्योंकि हस्बैंड जब आ जाएंगे उसके बाद। वैसे हस्बैंड बोलते हैं कि रोटी बना के रख लिया करो, मुझे गर्म रोटी खाने की कोई नीड नहीं है, बट मुझे ही गर्म रोटी चाहिए होती है। उसके बाद फिर मैं चले गई थी नहाने, तो देखिए नहा के मैं आ गई हूँ। उसके बाद बस थोड़ा सा मॉइस्चराइज़र लगा लूँगी। और हस्बैंड का कॉल आया था, वो बोले हैं कि आऊँगा मैं थोड़े लेट से। उसके बाद हमको थोड़ा सा बाहर भी जाना है क्योंकि थोड़ा सा ग्रोसरी का सामान लेना है और साथ में सब्जियां भी ख़त्म हो गई है। तो देखिए हस्बैंड आ गए, उसके ये खा लिए चिप्स। उसके बाद फिर मैं यहाँ पे हो रही हूँ रेडी। तो उसके बाद फिर हम जाएंगे जियो मार्ट, क्योंकि थोड़ा सा ग्रोसरी का सामान भी लेना है और साथ में सब्जियाँ भी ख़त्म हो गई है। तो थोड़ा चना दाल और बाकी सारे टूथपेस्ट ऐसा कुछ ख़त्म हो गया घर में, तो वो ख़रीदना है, तो वहीं से फिर सब्जियाँ भी ले लेंगे। तो देखिए मैं फटाफट से हो जाती हूँ रेडी और हस्बैंड भी तब तक चिप्स खा रहे हैं अपना। उसके बाद फिर इधर आ गए हैं रूम में और मुझे परेशान कर रहे हैं, उनको पता है मैं वीडियो बना रही हूँ तो इस तरीके से हाथ दिखा रहे हैं। उसके बाद फिर लगा लेते हैं घर में लॉक और निकल जाते हैं। और बारिश तो हो ही रही थी थोड़ी थोड़ी, बट उतनी भी ज़्यादा तेज़ नहीं हो रही थी, बट अभी फिर से स्टार्ट हो गई है हल्की हल्की बारिश। तो फिर बाहर का भी गेट में लॉक कर देती हूँ। उसके बाद फिर चलते हैं। और हवा भी बहुत अच्छी ठंडी ठंडी चल रही थी और देखिए इस तरीके से बारिश चालू हो गई है। तो फिर अभी हम निकलते हैं कॉलोनी से बाहर और बस मेन गेट से बाहर निकलते हैं। उसके बाद फिर चलते हैं जियो मार्ट की तरफ। मैं हस्बैंड को बोली थी कि अगर आप निकलोगे तो मुझे बता दीजिएगा, तो मैं रेडी होके रहूँगी, बट वो बोले कि उनको ही कंफर्म नहीं है कि वो कितने देर में आएंगे। तो वो बोले कि मैं आ गया हूँ, अभी रेडी हो जाओ, अभी चलते हैं। तो फिर इसलिए मैं बाकी काम छोड़ दी हूँ और आटा भी गूंद के रखा है। तो जैसे ही यहाँ से रिटर्न जाएंगे उसके बाद फिर मैं जाके रोटियाँ सेक लूँगी और उसके बाद फिर हम कर लेंगे डिनर। तो देखिए अभी आ गए इधर मार्केट की तरफ, उसके बाद ये मेन रोड में आ गए हैं हम। तो बारिश तो हो ही रही थोड़ी थोड़ी, बट उतनी नहीं हो रही है। तो देखिए इस बीच में हस्बैंड को आ गया कॉल, तो इनको कभी भी कॉल आ जाते हैं, बट मैं बोलती हूँ कि ड्राइव करने के टाइम पे बिल्कुल कॉल पे बात मत किया कीजिए, क्योंकि इनको ऑफिस से बहुत कॉल आ जाते हैं कभी भी एनी टाइम। बट फिर भी क्या करेंगे, अभी इनका भी कुछ इमरजेंसी कॉल होता है इसलिए पिक करना पड़ता है। उसके बाद देखिए फिर हम लोग पहुंच गए हैं जियो मार्ट। तो चलिए चलते हैं अंदर और देखते हैं बाकी जो सामान ले लेंगे और सब्जियों का भी देखते हैं। तो यहाँ पे हस्बैंड ले लिए वाटरमेलन, फिर टोमेटोज़ थे और आलू थी। सब्जियाँ उतनी कुछ थी ही नहीं लगभग, मतलब कुछ था ही नहीं। उनकी जो फ्रेश सब्जियाँ डेली आती है उसको टाइम था, वो बोले कि आधे घंटे में आएगी, बट ऐसा कुछ मुझे नज़र नहीं आया कि आधे घंटे में कुछ आई।
सब्जियां बोल रहे हैं कि कुछ इशू हो गया है, बीच में गाड़ी फंस गई, इसकी वजह से नहीं आई। तो मैं सब्जियां ज़्यादा कुछ ली नहीं, बस आलू प्याज और टमाटर ऐसा ही कुछ ले ली। और जो हस्बैंड को थोड़ा बहुत ये वैक्स वगैरह लेना था वो मैं वो ख़रीद रहे हैं। उसके बाद फिर मुझे यहाँ पे ख़रीदना था टूथपेस्ट, तो वो मैं यहाँ पे ख़रीदूँगी। उसके बाद फिर मुझे मॉइस्चराइज़र मेरा ख़त्म होने को आया तो मॉइस्चराइज़र ले लेंगे। उसके बाद हस्बैंड को भी कुछ सामान लेना था तो वो देख रहे हैं यहाँ पे, उनको कुछ चाहिए है। तो देखिए ये लेने के बाद फिर हम लोग चलते हैं नीचे। नीचे चलते हैं, नीचे जाने के बाद करा लेंगे बिलिंग और फिर बिलिंग कराने के बाद चले जाएंगे घर। घर जाके फिर रोटियां भी सेकनी है, डिनर भी करना है। और देखिए उसके बाद घर आने के बाद मैं रोटियां सेक ली थी और यहाँ पे फिर खाना परोस रही हूँ मैं। तो आज डिनर में है पनीर की सब्ज़ी, रोटी, राइस और साथ में सैलड। तो फ्रेंड्स आप लोग भी आ जाइए हमारे साथ डिनर करने के लिए। तो हस्बैंड बोले कि सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनी थी, उनको बहुत अच्छी लगी सब्ज़ी। तो यहाँ पे हस्बैंड एक मूवी लगा दिए थे नेटफ्लिक्स पे, तो वही हम देखते देखते फिर यहाँ पे डिनर कर रहे हैं। बाहर हल्की हल्की बारिश अभी भी हो रही है, बाहर अच्छी ठंडी हवा चल रही है, बट अंदर बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है क्योंकि आ, वो होता ही है, बाहर अगर बारिश होगी तो फिर अंदर गर्मी स्टार्ट हो जाती है। तो देखिए अभी कर लेते हैं डिनर। डिनर के बाद जो थोड़े बहुत पेंडिंग काम है वो ख़त्म करूँगी, जैसे सब्जियाँ लेकर आई हूँ। हाँ, और सब्ज़ी वहाँ जियो मार्ट में मुझे नहीं मिली तो सब्जियाँ फिर मैं बाहर के जो होते हैं भैया सब्ज़ी वाले, ठेले वाले भैया, वहाँ से मैं सब्जियाँ लेकर आई हूँ और फिर उसको जमा देंगे। उसको जमाने के बाद फिर जो भी बर्तन वाले काम होंगे वो फिनिश करके फिर हम सो जाएंगे। तो फ्रेंड्स अगर आप लोगों को मेरा ये व्लॉग अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, सपोर्ट कीजिए और ऐसे ही प्यार बनाए रखिए और मेरे सारे व्लॉग्स देखते रहिए।